सबसे पहले हमारे पास जो फर्स्ट नेम रिएक्शन है वो है FINKELSTEIN REACTION. तो FINKELSTEIN REACTION क्या होती है, तो उसकी सबसे पहले हम डेफिनेशन करेंगे कि alkyl iodide are often prepared by the reaction of a alkyl chloride या alkyl bromide with sodium iodide in a dry acetone. तो देखिए बच्चों, इसके अंदर सबसे पहले आपने क्या लेके चलना है, alkyl iodide. Alkyl iodide means like इसे हमारे पास क्या बनेगा यहाँ पर, ये हमारे पास आई और उसके साथ सी एच थ्री या फिर आर के साथ आई। तो ये हमारे पास क्या है, this is a alkyl iodide. ये प्रिपेयर किया गया किसकी हेल्प से, in the help of a alkyl chloride. So ये हमारे पास क्या आएगा यहाँ पर, एल्काइल क्लोराइड। जैसे हमारे पास C S three C L आपको दिखाई दे रहा है, या फिर एल्काइल ब्रोमाइड, या फिर यहाँ पर आप क्या ले सकते हो, सी एच थ्री बी आर ले सकते हैं। In the presence of a, उसके साथ क्या मिलाओगे basically sodium iodide in the presence of a dry acetone. तो R X plus N A I dry acetone के साथ करनी है रिएक्शन। तो यहाँ पर क्या होगा, हैलोजन एक्सचेंज होंगे। एक्स मीन्स लाइक is यहाँ पर या तो आप क्लोरो ले सकते हो या यहाँ पर आप ब्रोमो ले सकते हो। तो इसके साथ एक्स को यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे, तो एक्स किसके साथ आएगा, सोडियम के साथ। तो एन ए एक्स बाहर निकलेगा और आर के साथ क्या आ जाएगा, आई। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास क्या है, chloromethane, C S three C L plus sodium iodide. अब यहां से आई रिप्लेस किसको करेगा, सी एल को, और सी एल किसके साथ आ जाएगा, एन ए के साथ, in the presence of a dry acetone. तो क्या निकलना हमारे पास यहाँ पर, C S three I plus sodium chloride. So.